अब यहां पर देखें रूओल है यह जो लास्ट में गट आपको डिल्काई यह के साथ जह быстр ग्टोरmas है परकेट के चैन सो गांड थीक्या से एक तो पहले होगा कि यह की साथ प्रजेंट प्रफेक्ट होगा साथ ही साथ यह क्या होगा हमेशा निगेटिव होगा ठीक है तो देखिए यहां पर मैंने बोला कि यह के साथ प्रजेंट होगा तो होगा ठीक है निगेटीव होता है क्या निगेटीव की बात कर तो हाँ यहां पे निगेटीव है अब तो चलो यह चीज तो में लिए कि यहां पर देखना होगी प्रजेंट परफेक्ट इसके साथ होगा तो वास तो कार दीजिए यह पास्ट में होगा ठीक है प्रजंट कंटिनुरस की बात नहीं कंटिनियूस का होता है अचाट है अब से बात होगा चाया तो है तो यह भी कौन सा होगा अब देखिए आपका है ठीक है यह आपका प्लूरल है और यहां पर यह स्ट्यूमलर है अब इसमें से भी कौन सा भरेंगे तो अगर आपको चीज जानना जरूरी होता है तो आप आसा नहीं कि आप टेंस को इग्नोर कर सकते हैं भी बहुत काफी इंपॉर्टेंट है तो इस पर मैं विडियो बनाने वाला हूं सोच रहा हूं विडियो मैं बनाकर जल्दी लेकर आँगा अब आपके सामने एक फिलर आ गया तब क्या करें पहला चीज़ एलिमिनेट कर दिया मैंने वाज हटा दिया इस हटा दिया अब यहां पर हैव ह हैं यहां पर दो डर डेन यहां पर सिमलर है अगर यह सीमिलर है ठीक है यहां पर सीमुलर है तो दोसी का देंगे यहां कोशन आपको बहुत कुछ सिखा देता है इस बात को ध्यान रखेगा ठीक है चलिए अब यहां पे अच्छा एक चीज और इसमें देख लिए यह आपका और यहां पर पूजिशन है अच्छा पूजिशन से जो कनेक्ट होता है यह क्या होता है हमेशा यह याद रखेगा तो पर देट क्या है नावन है यह चीज आपको सीखने को मिले एक कोसले बहुत कुछ मिला पहला तो रूल मिल गया अब को ठीक है उसके पाद आपने टेंस सिंख लिया थर चीज आपने सिख लिया की संटें वर्ड को पकड़ने कर यह नाउन है की प्रनौन है यहां पर आपने मिस्स करेंगे आपको कुछ समझ मी नहीं आने वाला है चुकि देख लो एक चुमें आपको पहले समझा देता हूं यहां पर देख लेना तब आप खुद ही decide करें कि यह समय आप क्या भरो गया एक होता है डिस्पोज्ड ओफ होता है ठीक है और एक होता है डिस्पोज डिस्पोज पलस टू ठीक है यहां पर ध्यान रखिएगा पर मैं अच्छा से लिख देता हूं कि डिस्पोज पलस ओफ और एक होता है डिस्पोज पलस टू अब डोनों ऑगर आप जान ओफ जान लोग perfect कोई देखिए यहां पर जरूरी होता है डिस्पोज आउप का मतभथ होताह अ हटाना ठीक है या समाप्त करना ठीक है हटाना या समाप्त करना अब यहां पर देखो डिस्पोस्टू का मतलब क्या होता है डिस्पोस्टू का मतलब रूची रखना क्या करना रूची रखना किसी चीज में आप रूची रखते हो उसको करते हैं इंक्लाइन ठीक है रूची रखना अब देखो यहां पर फ लगा तो यहां पर देखो की मिनिंग कुछ और दे रहा तो कि बिल्कुल कुछ और लगा जैसे डिस्पोस्ट रिखामपल देगा इस डिस्पोस्ट ट्रावलिंग अब रोड ठीक है उसे अपरोड जाने में बहुत ज्यादा रूची है ठीक अब यहां पर देखना कि दगालवेज विन डिस्पोस्टू क्या गालवेज जो होता है कूरा करकट को कोई भला रखता है कि उसको रूची रखने में तो यहां पर गालवेज एक निगेटिव वर् यह दो को आप रट लीजेगा बहुत इंपोर्टेंट स्क्विंशॉट ले लिजे कहीं नोट कर लिजो कॉपी में डिस्पोस्टू का मतब हटाना या समाप करना और डिस्पोस्टू का मतब रूची रखना अगर आपको यह चीज पता होगा तो फिलर हंडिड परसन आपक सकते हैं चलिए अब यह कोशन नमर थार्ड में आते हैं क्या है थार्ड में भी आपको एक चीज में आपको मैं फिर से लेकर देखा देता हूं एक होता है को वित होता है एक होता है को अप वित ठीक तो यह जो होता है आपका को वित की बात अगर यहां पर जब होगी तो य सिंचूरियसें से रिलेटेड होगा अगर बात करें koup of with तब यहाँ पर संसे रिलेटेड होगा अप देख लोगा अभी धुत कर लेना कोप भीथ मिन्सकी रिलेटेड कोप भीथ मतलब से सामन जस बैठाना को कोप बीद केंगे और किसी व्यक्ति से सामन जस बैठाना को कोप बीद केंगे और किसी व्यक्ति से सामन जस बैठाना किसी व्यक्ति के साथ कंप्रमाइज गरना देन क्या कहेंगे उसको कोप बीद अब यहां पर कोशन पर यहां कुण actor कोप ड sollten कौक से तो क्या होगा और के मीशचीन संगने का言 है यहाँ होगा विक होगा तिन हुगा ठीक इस जातर आप न sûटने लिए कई बार SSE KBS यह बैंग आपका किसी भी एकजाम में ससी कि सभी एकजाम अस्टेनों हो चाहिए आपका सुल हो यह से हो एलडिसी हो उडिसी हो सभी एगजाम में पूछे जाते बात को कि चली है तो हो गया अब तीसरा कोशन के बाद आपके सामने कोशन आ रहा है ग्रामिटिकल एर यह बहुत दोने दूसरे से रिलेट है कोई दूसरा यह दोनों जो देखते हैं ग्रामर का एरर देखते हो या फिलर देखते हो आपको लोग को लगता है कि दोनों है दोनों से अगर बात इससे की जाए बैंक भी थोड़े डिफरेंट आते कि यह रहर होता आपका वर्ड बेस्ट होता है बस लेकिन कई बार उसमें भी सिस्की होती है गुंजा इसको आप भी आपको रूल बेस्ट दीख जाए अब आई इसमें क्या रूस होने वाला भाई ग बता रखा है कुछ वर्ड जिसमें कि पचीश-पचास-दस-वीश-पाइश-पचीश-वर्ड जिसका कहां पर उसकरते हैं कहां नहीं करते हैं अगर यह प्लूरल है ठीक है अपने आप यह प्लूरल है ठीक है तो बैटल को एस लगा क्यों प्लूरल बनाया गया गलती यहीं पर है ठीक है मिस्टेक यहीं पर है ठीक तो यहां पर कैटल से नहीं होगा बलकि क्या होगा कैटल होगा तो आपका यह पार्ट में यहां पर मिस्टेक है ठीक चलिए जो कोशन आप देख रहे हैं कि a smoking is undoubtedly very injurious for health अब कुछ वर्ड ऐस होता है जिसके साथ preposition होता फिक्स जैसे सुपहर होगया गला कैसे अजिसके साथ सबके साथ जो जीमें एक और वर्ड सामिल है इसके साथ फिक्स क्या लगता है। तो बहुत है यहां पर क्या कर रहा है गलत है यहां पर काटी और यहां पर टू लगाए ठीक तो आपका यहां पर कह सकते हैं सी पार्ट में यहां पर गलती है चलिए यहां तो तो क्लियर होगी होगा अब आगे बढ़ते हैं अब ने इस जो कोड़िशन है कि माइफ्रेंग अनु इस वन आप वेस्ट टेनिस प्लेयर इन दे कंट्री ठीक है अब यहां पर समझेगा आपको भी यहां पर एक नियम आपक हो आएगा क्या होगा हमेश्था वह क्या होगा क्लूरल होगा एक चीज़ नोट कर लिजएगा क्या होगा वन आपके बाद के बाद नौन क्या होगा आपका प्लूरल होगा वन आपके बाद नाउन हमेश्था प्लूरल होगा तब वन आप टेनिस प्लेयर यहां पे प्लेय लेकिन आपके क्या होना चाहिए था तो मिष्टेक यहां पर इसमें यह तो लोट कर लिए आपका जो भी होगा नाउन क्या होगा और इसके बहुत सब्सक्राइब बनाने का भी एक ट्रीक है इसका भी एक ट्रीक है वह होता है जो वर्ड होता है यहां पर छोटा होता हैं यहां बर्ट होता है कभी भी कोशन में होता ही यह था है के लिमिट कर दो होगा नहीं बिल्कुल लिए सबस्जीट होता है यह होगी गवार्ट से न होगा उस question उस option में पहले बचा सबस्कत करें उसमें क्या करें हो एम तुक टू हर घिल तुक डू हरे बागता है बहुत तेज़े से लोग करते हैं तो हील कई आपको ग्रो का सिंस देता है ठीक है ग्रोका सिंस देता आपको या फिट तेजे से इनक्रीज या वरने की सेंस या भागने की सेंस बताता है बेल्ट डाउन की बात करें तो जूख ना होता है क्या होगा कोई वैक्ती है जुग गिया तो वह तो होगा नहीं तो यहां पर जो आंसर वहां रोखाव जालो ठीक यहां तक हो गिए अब आते को बीट्रिक से सौल पर इंगे सबसे पहले देखिए वाज प्लेंज सेलिंग ब्लें सीधा साधा सेलिंग मतलब जो सब्सक्राइब उसको नौर्मीन समझे इसका रिलेशन उससे मिनिंग सबुर। अब देखें यहां से नंध गरेना की बात कि नह Cook कर रहा है ऑई चल रहा है तो बात यहां पर क्या हो गरी इसको इसको कर कर दो वाज कॉंप्लिकेटेड कॉंप्लिकेटेड मतलब बहुत ही कष्ट पून या बहुत ही दूबधा पून यह भी कह निगेटीव है इसको भी आप काड़ दो अच्छा कॉंप्पटिशन भी क्या होता है कहीना के एक तरह से देखते से कॉंपटिशन एक टफ के सिंसी में आता है जो कि यह भी कहीं कहीं निगेटीव ही बता रहा है इसको भी है अब देख लो जब तीन चीज़ें होगे तो आपका अंसर यहां से मिल गया यह नमर ऑप्शन होगा ठीक है अब यहां पर नेस्ट कोशन में कि बोल्ट फ्रॉम दा ब्लू ब्लू सब से लग रहे हैं क अब करें ब्लू अशका के बात होता है अकास की बात होता है एक बात होता है यहां पर ब्लू में लाइट की बात आगी यह ओंत 6 diamond डीशोन में मिलेगा तो उसको तो सबसे पहले इंप खर दो ओल्स की बली तो देखो क्लूंटु से वो क्या हो चांग हो ने कोच рок करने वाली नहीं लोग के तो चीज हो रहा है तो यहां पर बात की बात कुई निगेटिव की बात कुन नहीं हो पॉजिटिव की बात है तो कम्प्लीट सर्प्राइज यह और अंसर ठीक है चलो एंद इस वीडियो इस वीडियो का लास्ट जो कॉर्शन है यह भी कहीं है कि आपको काफी रूल बेस्ट है अब देखना है कि यहां पर क्या मैं भरूंगा he would not have been successful in the project but that's my help अब क्या व्यां अब बरोगे विठ भरोगे फ्र बरोगे ऑफ उड़ोगे आफ ऴॉड़ोगे उसमे क्या होगा तो यहां पर एक रूल देखता है नौट कर ली जगा बट for कब मतलब होता है without Without but for का मतलब होता है without तो यहां पर अगर वास देखा जाता तो यहां पर शेखी कर दाता कि यह not have been successful in the project but यह कह सकते कि project without my help वह successful नहीं होता वह successful अपने project में नहीं होता है मेरे मदद के बीना यहां पर my help जो के से साथ और ये इसका मतलम होता है बटन होगा विथ नहीं होगा दो को क्या होगा अपका से नब्र ओप्सब्स घाइट